लाइक, शेर और कमेंट, तो सब्सक्राइब इस चैनल प्लीज प्रेस ते बेल आइकर दिल्ली की प्रेस कलब में जैट एहर के क्रमचारियों ने आज प्रेस कलब में प्रेस कॉन्फरेंच की और केंदर सरकार से गुहार लगाई की जैट एहर को फंड दिया जाए जिससे की है, पहले की तरह लोगों को अपनी उडान की सुविदात दे सके जैसे की जैट एहर फंड के कारण बंद है, हमने जैट एहर के करमचारियों से बात की इस प्रोसेस को जल्दी स्टार्ट किया जाए, एक तरह से कम्मिनिकेशन बनाई जाए ताकि बताया जाए कि लोगों को, ताकि होप रहे, इस चीज की लिए जो यहां बैठे हैं सारे, उनकों होप रहे, कि हम दुबारा से उड़ेंगे और जित्ती ही जब उपरान है क्या गवर्णन की रिवायत जाप कर रही है, गवर्णन से को संतु स्टेट जो अनों रवायत लोगों को आपके पुछने, जो आपके सारे लोगों के, क्या वो रिप्रेशन हो सकते जबारा? देखी, अभी मैं आपको बताता हूँ, अभी सरकार को बने में से थोड़ा से समय हुआ है, तो ये कहना के सरकार के पॉजिटिव इंडिकेशन हैं, और अभी तक के जो इंडिकेशन हैं, उससे हम पूरी तरह सेटिस्पाइड हैं, उसमें कोई भी ऐसी प्राब्लम नहीं है दूसरी चीज मैं आपको थोड़ा से करेक्ट करना चाहूँगा, हम एरलाइन बंद नहीं हुई है, एरलाइन का टेंपरेरी सस्पेंशन और अपरेशन हुआ है, एरलाइन आज भी रिवाई, अभी भी एरलाइन इस देर, और अस्ताई रूप से बंद है, और लोगों नही जाती है, तो हम लोगों में से यह कहा जाता है कि आपकल से बंद ही हो गया, साथी साथ यह भी ऑक्शन हो गया, और आपकी इंप्लाइमेंट पर चलिएगी, ठीक है, ऐसा पोच नहीं है, और अस्ताई रूप से बंद इसलिए रखा जाए कि चांसे हैं, इन्वेस्टर्स ल या उमीद कर सकते हैं, पाकिताइम में आचार संधीता है, कोई कुछ बोल नहीं सकता है, एक हफ्ते में हमारे एक बंद भी अगर आजे जिसने को, तो समझते हैं, बहुत है, बहुत ही है, शुक्रिया रहा करता हूँ सरकार्गा जोनोंने ऐसे ऐसे इन्दे में प्रेपदल जो आज ये प्रेस कोंफरेंस रखी, किस मुतों के लिए रखी गई है, कि हमें सरकार से ये उमीद है, कि वो जैटेवेस को रिवाइब करने में हमारी थोड़ी मदद करें, और हमें आगे बढ़ने में थोड़ी हेल्प करें, सरकार किस तरह आपकी मदद करें? सरकार, जो भी हमारे SBI और आगे जो इंवेस्टर्स हैं, उनको थोड़ा सा कुशब तरहें कि आप क्लीज थोड़ा जल्दी रिवाइब करने की कोशिश करें, तो कि 17 एपरिन से आज की डेट, ये छोटा टाइम में होता है, ये बड़ा टाइम होता है, तो हम ही उम्मीद क करना चारते हैं सरकार से कि वो थोड़ा सा प्रेशर डाले SBI के उपर कि इस रिवाइबल प्लान को थोड़ा और जल्दी से जल्दी से स्टार्ट करें, अच्छा मैडम जैसे ये आपका च्यार-पांच महीने से बंद है और 24,000 के आसपास वरकर है, तो कैसे घर चलना, तो इस बीच में कोई सेलरी की भी आपकी मान है, जो आपको इतने दिनों से सेलरी भी नहीं है, फर्स्ट तो हम यहाँ इसलिए इखटा होएं कि हमारी कंपनी स्टार्ट हो, सेलरी की मान रहेगी, पर पहले कंपनी स्टार्ट हो, यानि पहले कंपनी को गवर्मेंट को कहीं से सा आप लोगों ने देखा हुगा कि जैटर्वेस का इंपलॉई एक ऐसा इंपलॉई है जो अपनी कंपनी के सर्वाइवल के लिए लड़ रहा है इतनी बड़ी-बड़ी कंपनी आई और चली गई लेकिन किसी कंपनी का इंपलॉई नहीं बुला आज हम लोग सिर्फ मोधी मोधी जी ने जब जीट के सामने आई थे तो उना ने कहाता है दो जातिया है एक जाती जो अमीरों की है और एक करीब की तो हम जाते हैं हम उनके इस महीम का एक हिस्सा बने और जो एक स्टेंप लगा रखी कि इंपरियमेंट रेट कम हो रहा है उसके इंदर हमारा नाम ना जोड़ा जाए हम लोग 24 जाद प्लस करके दिखा दें कि हां हम लोग देश के विकास के लिए आपके साथ खड़े हैं और आगी इस देश को इंटरनेशनल लेवल पे हम लेके जाएंगे और बहुत एच्छप प्रफोर्मेंस हम लोग देंगे मोदी जी का नारा है और इस देश का नारा है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ आंदोलन चल रहा है इस देश की बेटी पढ़के आगे आई है एक जॉब करना चाहती है उस कंपनी को बंद मत करो उसको वापस स्टार्ट करो कि हमारी जो हम इस देश की महिलाएं है उन व और आशा की किरन दिख रही है, बस हम उसमें थोड़ा सा स्पीड अप चाहते हैं. कि मोजी जी से के हमाली ये कंपनी को जैसे पहले चले की वैसे ही उडान दिख शुरू करते हैं. जी सर आप क्या कहना चाहेंगे? मैं चंदसेगर मंडल बोल रहा हूं, मैं 24 साल हो गया जेटर से. कभी ऐसा सोचा भी नहीं था. कभी नहीं सोचा था. हमारा उमर कैटेल तैगी बता है, कि 50 साल हो रहा हमारा उमर सबका, मैकसिमम पचास के आसपास हो गये. तो हम ढ़्रैवर्स लोडर्स हम कहा जाएंगे, मैं ड्रैवर सुबर्विजर हूं, यह लोडर्स हैं कही हैं, हम लोग कहा जाएंगे, कुछ कीजिये, हमें आसा है, बहुत ज्यादा आसा है, कि हमारा आशा करकार जो है क्योंकि वो कुछ करेंगे, जिरूर करेंगे. आज आज कीजिना हैं, आज रात को हमारा last flight है, आज वाईज साल, तरीस साल, चव्वीस साल सभी साल उनारे संदy्ट अगले. तो सर वो इतना बड़ा शोक था हमारे जटका था हमारे लिए कि कल से हमें आना नहीं है तो उससे पहले कभी कमपणी में कोई ऐसी बाते हुए इस सच नहीं आया है एक तम अरजेंट ऐसा अजसर जैसे आप ने बताया कि 17 तारिको ऐसा हुआ कि लास्ट लाइट है तो क्या उसकी जानकारी आपको पहले नहीं थी नहीं थी नहीं थी तो क्या इसकी जानकारी आपको पहले नहीं थी तो क्या इसकी जानकारी आपने दूसी दिन जाके ली है पता किया आपने कि मतब क्या था इसा कि जिस तरी किसे आपने बोला है कि सतन तारीक को हमारी लास्ट जो नीचे के स्टाफ है, हमें ही आसा है कि कमपणी कैसे भी हो, जेटरेस एक नमबर है, बाकी कोई भी अगरेस हो, उनके स्टाफ के साथ जैसे भी बरता होता है, हमारे साथ एक नमबर होता है, और हम एक नमबर काम करते हैं, हम सब अपना दिल जान से काम करते हैं, हम एक मिनि हाजात तोमर की रिपोर्ट हर कबर दिली